आज हम कच्चे आम की खट्टी मीठी चट्नी बनाने वाले हैं जिसके लिए हमें चाहिए थोड़ा सा पच्पोरन और एक चोटी मीठी जिसके हमने पुक्ड़े कर लिये हैं बारिक बारिक अब दो लेसुन है उसको भी बारिक काट कर लिया है थोड़ा सा नमक और दो कच्चे आम और हाप को टोरी सक्कर यहाँ पर हम आम के छोटे छोटे टुक्ड़े कर लेंगे अंदर का जो बीज जही से हम निकाल लेंगे यहाँ पर हम एक चमत तेल डालेंगे तेल गरम हो गया है हम पचपोरन डालेंगे पचपोरन डालने के बाद हम इसमें मिल्ची डालेंगे और लाइसन का तुक्रा हलका सबुनने के बाद हम आम की पुक्रों को डाल लेंगे इसमें तो बाद की उपर से नमक हम दालेंगे यहाँ पुक्राइब दालेंगे यहाँ दालेंगे देख रहे हैं आम का तुक्रा था हो गल रहा है यहाँ अच्छे से पक रहा है जो मिनत के लिए हम इसको अच्छे डाच देंगे इसमें हम पुड़ा पानी डालेंगे और यहाँ सबका डाल देंगे पानी भी डाल दिया है इसको धाग देंगे अच्छे से पाक जाएगा अच्छे से उबल रहा है इस अच्छे से उबल रहा है इसकर भी गल गया है पानी में इसको पानी गाड़ा होने तक पकाएंगे गयास को थोड़ा सा तेज कर लेंगे इसको कम नहीं रहने देंगे अच्छे से देखिए हमारा जो पानी का गाड़ा हो गया है इसको बंद कर देंगे एकटी मिटी चट्मी हम किसी भी चीज से खा सकते हैं रोटी पराथा पूरी कर देंगे मिटी आएपाने के लाज बंद किसी बंद कर देंगे